तो दोस्तों आज है नाइन्थ अप्रैल 2024, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चलिए एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी इन्फोसिस लिमिटेड की शेयर्स के बारे में। तो बहुत दिनों बाद आज शेयर में एकदम से बाउंस बैक देखने को मिला, जहां पे फर्स्ट हाफ में ऐसा लग रहा था कि शायद आज डेढ़ हज़ार के ऊपर क्लोजिंग हो ही जाएगा क्योंकि काफ़ी हद तक स्टेबल था। बट 12 बजे के बाद दोस्तों सब कुछ पलट गया। हमने देखा मार्केट का जो सेंटिमेंट है शुरू में जहां पे एकदम से बुलिश था, सेकेंड हाफ में एकदम से बेरिश हो चुका है। अच्छा खासा करेक्शन भी देखने को मिला निफ्टी के अंदर, सेंसेक्स के अंदर और खास करके बड़े कंपनी की शेयर के अंदर। इन्फोसिस के अंदर भी सेम टू सेम चीज़ देखने को मिला, भले ही पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया बट फर्स्ट हाफ में जिस लेवल पर पहुंच गया था शेयर उस लेवल पर क्लोजिंग नहीं दे पाया। और अप्रॉक्सीमेटली अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो एकदम टॉप से लेके बॉटम तक, मतलब जहां पे क्लोजिंग दिया करीब करीब एक परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया। अब सडन जो तेजी हमें फर्स्ट हाफ में देखने को मिला उसके पीछे रीजन देखिए बहुत ही ज़बरदस्त है। एक्चुअली देखिए एक बहुत बड़े ब्रोकरेज कंपनी जिसका नाम है BofA, BofA means Bank of America, ठीक है, उनका जो रेटिंग एजेंसी वाला सेगमेंट है उनके तरफ से रेटिंग दिया है इन्फोसिस को, साथ में पॉजिटिव रेटिंग दिया और उसके साथ जो टारगेट प्राइस पहले दिया था उसको अपग्रेड किया था। पहले आप देख लीजिए, पहले रेटिंग क्या दिया था, न्यूट्रल, मतलब वही होल्ड करने का। इस बार इसको चेंज करके बाई करने का रिकमेंड किया। पहले जो टारगेट दिया था एक हज़ार सात सौ पैंतीस रुपये का, इस बार इसको बदल के एक हज़ार सात सौ पचासी रुपये का टारगेट दिया नेक्स्ट एक साल के लिए। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि ये टारगेट अचीव करने में इन्फोसिस की शेयर को कितने महीने कितने साल लग सकता है आपके अकॉर्डिंग? प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए कमेंट करके, बिकॉज आज से लगभग दो महीने पहले भी आप पहुंच जाएंगे, शेयर करीब करीब पहुंच गया था। जैसे आप देख सकते हो आप जो शेयर का फिफ्टी वीक्स हाई है एक हज़ार सात सौ तैंतीस रुपये पे, ठीक है। उसके बाद हमने देखा बहुत सारे ग्लोबल इश्यूज़ की वजह से खास करके यूएस मार्केट में शेयर में एकदम से गिरावट हुआ, ना केवल इन्फोसिस के अंदर बल्कि विप्रो हो, एच सी एल टेक हो या टी सी एस हो, गिरावट हुआ। तो दोस्तों जैसे कि आपको मालूम होगा कि इन्फोसिस लिमिटेड का जो शेयर है वो ना केवल इंडिया के अंदर बल्कि यूएस मार्केट में भी इक्वली लिस्टेड है एडीआर वर्जन के रूप में। और यूएस मार्केट अभी ओपन हो चुका है और जिसके चलते आप देख सकते हैं इन्फोसिस की जो एडीआर वर्जन अभी फिलहाल 1.85% ऊपर पहुंच चुका है। और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा साढ़े दस वाली वीडियो जिसमें हम most important segment market prediction को कवर करते हैं, यानी कल बाजार किस तरह मूव कर सकते हैं उसको मिस मत करना, उसे जरूर देखना नेक्स्ट वीडियो को, ठीक है। ओके, तो इन्फोसिस के अंदर तो मेरा स्टांस पहले से ही सेम था कि अच्छी कंपनी है, बड़े कंपनी है, जितना हो सके बाई एंड पे बाई कीजिए, बिकॉज आज की डेट में जो सारी चीज़ें हमें देखने को मिला वो कंपनी की इंटरनल कोई प्रॉब्लम नहीं है या इंटरनल इशू नहीं है, जो भी हो रहा है वो बाहर की इशू या एक्सटर्नल रीजन की वजह से हो रहा है। तो आपका अगर शेयर है लॉस में हो प्रॉफिट में हो कंटिन्यू कीजिए, और नहीं है तो जितना हो सके बाई ऑन डिप में बाई करें। ओके, नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट कंपनी का इसके ऊपर नजर रखिए जिसका नाम है Grout and well India limited. ये जो शेयर आज की डेट पे आपको लगभग एक सौ चौरानवे रुपये के भाव में दिख रहा है ना, कल यही शेयर आपको लगभग नाइन्टी सेवन रुपीज़ के आसपास दिख सकता है। और जैसे कि वीडियो के थंबनेल पे मैं मेंशन किया कि कल से एक सौ चौरानवे शेयर सत्तानबे में मिलेगा, वो यही शेयर के लिए। अब देखिए कंपनी अच्छी कंपनी है, अब ऐसे क्यों हो जाएगा, क्योंकि आज से लगभग कुछ महीने पहले ना कंपनी अपने शेयर होल्डर के लिए बोनस इशू किया था one is to one ratio में, जिसका एक डेट कंपनी रखा दस तारीख, दस तारीख मतलब कल, टुमारो। कल दोस्तों इसकी प्राइस एडजस्टमेंट होगा as per bonus ratio one is to one ratio में, तो इसका मतलब है शेयर प्राइस जो है वो आधा हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में ये कंपनी की शेयर है और आपने सडन कल पोर्टफोलियो ओपन करने के बाद देखा कि पचास परसेंट नीचे आ चुका है, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल केस में होता है, और आप अगर एलिजिबल शेयर होल्डर है तो नेक्स्ट पाँच से सात ट्रेडिंग डेज के अंदर आपके अकाउंट में जो शेयर आ जाएगा, एक्स्ट्रा शेयर, ठीक है। एक साल की बात करें अच्छा रिटर्न दिया, पाँच साल में बहुत अच्छा रिटर्न दिया, इवन लॉन्ग टर्म में भी हमने देखा बहुत अच्छा रिटर्न दिया। छोटे लेवल की कंपनी बट अच्छी कंपनी, छोटे मतलब माइक्रो कैप नहीं, स्मॉल कैप सेगमेंट की, जिसका मार्केट वैल्यूएशन लगभग चार साढ़े चार हज़ार करोड़ के आसपास आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो देखिए इन्वेस्ट करने से पहले मैं बोलूँगा अच्छे से इसको एनालाइज करना, because है तो छोटे कंपनी है ना, छोटे कंपनी मतलब थोड़ा बहुत रिस्की फैक्टर तो बनता है, तो इसको अच्छे से स्टडी करना, उसके बाद इन्वेस्ट करना ना करना कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके नेक्स्ट दोस्तों, लास्ट ऑलमोस्ट दो एक दो हफ्ते से ही हमने देखा काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिला। एक्चुअली वेदांता हो गया एंटायर मेटल सेक्टर में। तो देखिए वेदांता के शेयर में आज फिर से ब्रेकआउट हुआ, शेयर फिर से अपना फिफ्टी टू हाई टच किया और करीब करीब उसी लेवल के आसपास ही क्लोजिंग दिया साढ़े चार परसेंट तेज़ी के साथ। अब आपके दिमाग में जरूर आया होगा कि भाई साहब इतना रिस्की शेयर, जहाँ पे कुछ टाइम पहले, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा शेयर कहाँ पे पहुँच गया था छः महीने पहले। ये देखिए दो सौ बारह, दो सौ बारह का शेयर अभी ऐसे पागलों की तरह भाग क्यों रहा है, इतना रॉकेट क्यों बन चुका है। मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा कितना परसेंट रिटर्न दिया, पहले आप देख लीजिए। सिर्फ छः महीने के भीतर दोस्तों वेदांता के शेयर सिक्सटी परसेंट का रिटर्न दिया। तो इसके पीछे मेन रीजन है इसकी subsidiary company Hindustan zinc. Hindustan zinc आज सोलह परसेंट पहुंच गया। तो अब देखिए मेरे बात को पकड़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि हिंदुस्तान जिंक की पेरेंट कंपनी कौन है, वेदांता है। हिंदुस्तान जिंक में सोलह परसेंट की तेजी देखने को मिला, तो वैल्यूएशन किसका बढ़ेगा, ऑब्वियसली पेरेंट कंपनी का बढ़ेगा, because इसका स्टेक है, है कि नहीं। और जिसके चलते आज वेदांता के अंदर तेजी देखने को मिला। अब आपके दिमाग में इक्वली जरूर ये भी आया होगा कि सर हिंदुस्तान जिंक में भी क्यों तेजी देखने को मिला, वो भी सोलह परसेंट। तो इसके पीछे मेन जो रीजन है, ग्लोबल मार्केट में मेटल प्राइस में बम्पर तेजी देखने को मिला, चाहे वो जिंक हो, चाहे वो कॉपर हो, चाहे वो आयरन हो, अब हर एक दोस्तों मेटल में बम्पर तेजी देखने को मिला। और आज के डेट में जिसके कारण ना केवल हिंदुस्तान जिंक, ना केवल वेदांतो, बल्कि उसके साथ साथ जितने भी मेटल सेक्टर की कंपनी आप देख लीजिए ऑलमोस्ट ऊपर में ही क्लोजिंग दिया। क्लियर हो चुका है। अब back to the point, Vedanta पे चलते हैं।
वेदांता की शेयर में आज ना केवल अच्छा तेज़ी था बल्कि अच्छा कारोबार भी देखने को मिला। टोटल तीन करोड़ से ज़्यादा शेयर टोटल ट्रेड हुआ, जिसमें डिलीवरेबल परसेंटेज अप्रॉक्स 38.42% के आसपास देखने को मिला। तो क्या आपको इमीडिएटली डिसीजन लेना चाहिए बाई करने का? तो बिल्कुल ही नहीं। जल्दबाजी में, जैसे कि मैं बार बार बोलता हूँ, जल्दबाजी में कोई डिसीजन मत लेना, शांत दिमाग से डिसीजन लेना, क्योंकि ऑब्वियसली देखिए शेयर एक महीने के भीतर भीतर 34% मूव कर चुका है। वो भी वेदांता जैसे बड़े कंपनी मेटल सेक्टर की स्टॉक अगर 34% रिटर्न दिया मतलब एनफ है, ठीक है। तो वेट कीजिए, जब शेयर फिर से नीचे करेक्ट होगा, करेक्ट तो जरूर होगा क्योंकि कोई भी शेयर हमेशा के ऊपर जा नहीं सकता। आपका जो बाइंग लेवल रहेगा 300-310 के आसपास। दूसरी बात, अगर आपको बाई करना है एक डिविडेंड बेस्ड कंपनी के ऊपर बेस करके इसमें बाई करना, बिकॉज कंपनी का देखिए रिटर्न्स वो तो वेरी करता है, इसके पहले भी हमने देखा था इस लेवल पे बहुत बार आता है, ऐसा नहीं कि एक दो बार, आप देख लीजिए इस, इस लेवल पे मल्टीपल टाइम्स आया था इसके पहले। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए चार्ट पैटर्न दिख रहा है आपको, बट गिरावट भी हुआ इक्वली, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, तो अगर आपको इन्वेस्ट करना है डिविडेंड बेस्ड कंपनी है, अच्छा डिविडेंड पे करते हैं, उसी पॉइंट ऑफ व्यू से इन्वेस्ट करना, क्लियर। ओके नेक्स्ट दोस्तों, रिलायंस इंडस्ट्री के ऊपर काफ़ी दमदार अपडेट, बट फिर भी रिलायंस के शेयर में आज गिरावट देखने को मिला। वो तो देखिए वेरी करता है अलग अलग, क्योंकि ऑलरेडी शेयर काफ़ी हद तक चल चुका था। तो यहाँ पे न्यूज़ आया है मॉर्गन स्टैनली, मॉर्गन स्टैनली की तरफ से, एक American brokerage company Morgan Stanley की तरफ से रिलायंस को काफ़ी पॉजिटिव रेटिंग मिला और उसके साथ साथ जो टारगेट प्राइस भी काफ़ी रेस किया। ये देखिए री रेटिंग पहले ये यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा बहुत न्यूट्रल रेटिंग दिया था, इस बार ओवरवेट का रेटिंग दिया, टारगेट प्राइस दिया तीन हज़ार छियालीस रुपये का, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए ये टारगेट प्राइस जो पहले दिया तो उसको रेस करने के कारण एकदम से शेयर में देखिए आज देखिए उसका इंपैक्ट हो सकता है आज इंस्टेंटली ना देखने को मिले, बट शेयर एक्चुअल में अगर हम बात करें शेयर काफ़ी हद तक चल चुका है, ठीक है। अगर आप देखेंगे लास्ट एक महीने पे, ये देखिए मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए शेयर काफ़ी हद तक मूव किया है और रिलायंस जैसे शेयर पाँच छः परसेंट मूव करना मतलब बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ा वैल्यूएशन ऐड होना, ठीक है, क्योंकि बड़ी कंपनी है, ये भी आपके दिमाग में होना चाहिए। आज की डेट में अच्छा कारोबार भी देखने को मिला 66% के आसपास, बट इन्वेस्ट करने से पहले मैं बोलूँगा रिलायंस जैसे शेयर में ज़्यादा उम्मीद मत करना, बिकॉज बड़े कंपनी है। यहाँ पे अगर आपको सालाना अप्रॉक्स मतलब कैगर वाइज बारह से पंद्रह परसेंट रिटर्न मिल रहा है तो मतलब खुश हो जाइए, एनफ है, बड़े कंपनी के अकॉर्डिंग एनफ है, ठीक है। हाँ, अगर कोई साल आप इससे ज़्यादा मिल जाता है बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, तो वो आपके लिए एडवांटेज है, उसको मतलब हमेशा के लिए पकड़ मत लेना, हमेशा के लिए ठीक है बारह पंद्रह परसेंट सही है। ओके नेक्स्ट हम बात करेंगे आईपीओस के जीएमपी के बारे में, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो अपलोड करने से पहले तीन और इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूं, अगर आपके पास नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा या आपने सपोज नहीं देखा तो प्लीज़ एक बार चैनल पे विजिट कीजिए, वीडियो खत्म करने के बाद चेकआउट जरूर करना, आप लोगों के लिए मैंने से बनाता हूँ। ओके चलिए देख लेते हैं आईपीओ का जीएमपी ग्रिल स्प्लेंडर जो कि साढ़े छः परसेंट के प्रीमियम, रामदेव बाबा सॉल्वेंट जो कि साढ़े पाँच परसेंट के प्रीमियम, ग्रीन हाईटेक सोलह परसेंट ओपन हो चुका है, डीसीजी केबल फोर्टीन परसेंट की प्रीमियम, कृत गोपीकॉन अठारह परसेंट की प्रीमियम, भारती हेक्साकॉम बहुत जल्दी बाजार में लिस्ट होगा साढ़े सोलह सत्रह परसेंट की प्रीमियम, बाकी ऑलमोस्ट सारे लिस्ट हो चुका है।
Next important topic IREDA. बहुत सारा कमेंट आया कि सर शेयर में क्यों गिरावट हुआ, कहाँ तक गिरावट होगा, क्या करूँ, सेल करूँ, बाई करूँ या होल्ड करूँ। तो देखिए गिरावट के पीछे ऐसा कोई बहुत बड़ा रीज़न नहीं है। सबसे पहले तो आप देख लीजिए शेयर बहुत अच्छा रिटर्न दिया, बस दो हफ्तों के भीतर अगर हम बात करें शेयर 40% मूव किया, तो आप इससे ज़्यादा क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, है कि नहीं। 40% रिटर्न देना मतलब बहुत अच्छी बात है दो हफ्तों के भीतर, वो भी यहाँ पे आप देख सकते हो इस लेवल से इस लेवल तक, ठीक है, 40% का रिटर्न दिया, तो ऑब्वियसली प्रॉफिट बुकिंग होगा ही। दूसरी पॉइंट, आज की डेट में मार्केट का सेंटीमेंट जो है खास करके सेकंड हाफ में थोड़ा बेरिश था, जिस वजह से शेयर में गिरावट हुआ और कोई इंटरनल इशू नहीं है, ठीक है, या कोई न्यूज़ नहीं आया। अब दो जो दूसरा पॉइंट है, कहाँ तक गिरेगा, कहाँ तक गिरेगा, देखिए लास्ट टाइम भी हमने देखा था शेयर को 160 से लेकर 165 के आसपास बहुत बार सपोर्ट मिला, बहुत बार रेजिस्टेंस मिला। इमीडिएट अगर हम बात करें सपोर्ट पॉइंट इसी लेवल के आसपास है। क्या करना चाहिए, आपके पास अगर पैसा है यानी फंड है तो उसके इसमें इन्वेस्ट करें। अच्छी कंपनी है, बहुत ही फ्यूचरिस्टिक स्टॉक है, इसके पहले भी बार बार रिकमेंड किया था, इसके पहले जब ये लिस्ट हुआ था पचास रुपये में भी इसको रिकमेंड किया था। इवन रिसेंट टाइम में जब गिरावट हुआ था एक सौ बीस पच्चीस में आया था तब भी कहा था कि देखिए इस टाइप की शेयर को छोड़ना नहीं है, ठीक है। ये स्टिल आज भी अपना ऑल टाइम ऐसे बहुत नीचे मिल रहा है, तो है तो होल्ड करें आपके पास, नहीं है तो थोड़ा थोड़ा बाई करें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। Okay, last and final update VBL के ऊपर बहुत सारा कमेंट आया कि सर VBL के ऊपर कुछ बताइए। VBL के शेयर आपने इतना पसंद करते, बार बार आपने बोलता कि, अ, कंसिस्टेंट रिटर्न देता है, पर उसके बावजूद भी VBL के शेयर में गिरावट कैसे हो गया। तो देखिए बात ऐसा नहीं है, आप अगर इस चैनल को देखते हो, मेरे बात को सुनते हो अच्छे से, तो आपको अच्छे से याद होगा। मैं बार बार यही भी बोलता हूँ कि पेशेंस रखिए, बड़े कंपनी है, अच्छी कंपनी है, थोड़ा पेशेंस रखिए। पेशेंस रखने से मार्केट आपको रिवॉर्ड देगा ही देगा। देखिए छः महीने पे 54% रिटर्न दिया, एक साल पे पैसा दुगना करके दिया, तो इसको आप खराब कंपनी नहीं बोल सकते। नो डाउट बहुत अच्छी कंपनी, इवन लास्ट पाँच साल की बात करें या जब से लिस्ट हुआ तब से लेकर अभी तक बात करें, बहुत ही कंसिस्टेंट वे में रिटर्न देने वाला शेयर है। हाल फिलहाल पे देखिए बहुत सारे ग्लोबल इश्यूज चल रहा है, है कि नहीं, आप बोल, बोलिए यहाँ पे, है ना। तो वही बात है कि थोड़ा बहुत हमें शेयर में गिरावट देखने को मिला, तो बट ये आपके लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी भी है। शेयर देखिए कुछ दिन पहले भी टच किया था डेढ़ हज़ार के आसपास। अब देखिए ऐसा नहीं कि शेयर बहुत नीचे है, शेयर अपना ऑल टाइम हाई से कुछ परसेंट नीचे ही है। तो आप चाहे तो इसमें एस I P के रूट में भी बाई कर सकते हो इसके फ़ायदे उठा के, या B O D buy on dip में भी बाई कर सकते हो, या आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं आपको बोलूँगा आपके पास अगर शेयर तो होल्ड करें, नहीं है तो बाई करें, फंड नहीं है तो बस देखते जाइए, अच्छी कंपनी है, होल्ड कीजिए, ठीक है। बाकी दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। और कोई भी आपका क्वेरीज है, कोई भी आपका डाउट्स है या फर्दर कोई टॉपिक के बारे में पूछना है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।